हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को 2024 का जो पेपर वायरल है, यहाँ पे इसका संपूर्ण हल देखेंगे। फ्रेंड्स, कक्षा 10 में पढ़ने वाले जितने भी छात्र हैं, जिसका एग्ज़ाम 22 फरवरी को है, तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखिए, जिसमें आप सभी को हिंदी का संपूर्ण हल कराने वाले हैं। ठीक है, तो इस पेपर का आप सभी को संपूर्ण हल कराएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं, आप पूरा डिटेल में संपूर्ण हल कराने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। ठीक है, इसमें जितने भी बहुविकल्पी या दीर्घ उत्तरीय चाहे लॉन्ग जितने भी आपके सवाल इस पेपर में हैं, सभी पेपर का यहाँ पे संपूर्ण हल आपको बताने वाले हैं। तो इस पेपर को आप 21 फरवरी को रात को भी देख के चले जाते हैं तो आप बोर्ड के एग्ज़ाम में 95% तक अंक हिंदी में प्राप्त कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में कॉपी कैसे लिखना चाहिए, सभी बातों को यहाँ पे आपका क्लियर कर देंगे। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, जब आपको हिंदी का यहाँ पे पेपर मिलेगा, ठीक है, जब हिंदी का पेपर मिलेगा तो सबसे ऊपर यहाँ पे अनुक्रमांक लिखना होता है, आपका अपना अनुक्रमांक लिख लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे अपना नाम लिख दीजिएगा पेपर पे। ये देखिए आपका 801 डीबी सेट है। ठीक है, यहाँ पे देखिए आपका जो समय रहता है 3 घंटा 15 मिनट का समय पेपर को हल करने के लिए मिलेगा, और ये जो पूर्णांक रहेगा टोटल 70 नंबर का रहेगा। और फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे कुछ इसके निर्देश दिए जाते हैं। आप सभी को कई पेपर हल कराएं, सभी में आप सभी को निर्देश बताए हैं, तो आप सभी का समय न गंवाते हुए आपको सीधे प्रश्न को बताते हैं और हल कराते हैं। आप इन निर्देशों को पढ़ना चाहे तो एक बार देख लीजिए, इसे आप जरूर पढ़ लीजिए। ठीक है, तो चलिए सीधे प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपका प्रारंभ होता है खंड अ, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न पूछे गए हैं, जिसमें टोटल कितना है, 20 बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा। इसी का आंसर जो देना रहेगा आपको ओ एम आर सीट पर देना रहेगा। फ्रेंड्स आप वीडियो को लास्ट तक देख के आप ये बताइएगा कि 20 बहुविकल्पी प्रश्नों में से आपका कितने प्रश्नों का आंसर सही हुआ है। आप कमेंट बॉक्स में इसे ज़रूर बताइएगा कि 20 प्रश्न में से आपका कितना बहुविकल्पी प्रश्न सही हुआ है। ठीक है, कि आपकी तैयारी कितना हुआ है, आप इससे अपने आप को जांच भी सकते हैं। ठीक है, देखिए आपका जो पहला नंबर का सवाल है कि चिंतामणि के रचयिता हैं। ये प्रश्न आपको कई बार रिपीट करवा चुके हैं कि चिंतामणि के रचयिता कौन है। देखिए अब ऑप्शन को ध्यान से देख लीजिएगा। तो चिंतामणि के जो रचयिता हैं यह है आपके आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। तो कौन है, तो सीधे आपको ऑप्शन बताएंगे जिससे आपका समय बचत होगा। ठीक है, देखिए एक नंबर का ये प्रश्न पूछ, पूछा जाएगा। तो चिंतामणि के रचयिता आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। अब अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न क्या है आपका पंच परमेश्वर कहानी के लेखक कौन है? ये भी एक नंबर का प्रश्न है। देखिए पंच परमेश्वर जो है इस कहानी के लेखक जो है मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं, तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए इसे आप याद कैसे रखेंगे, देखिए यहाँ प है ना, तो प से आप प्रेम याद रख सकते हैं, प से प्रेम, प से प प्रेमचंद्र लिखे याद कर लीजिएगा। तो पंच परमेश्वर के लेखक कौन है? तो मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आप साथ में बताते रहिए कि कौन सा आंसर आपका सही हो रहा है। और टोटल 20 प्रश्नों में से आप जरूर बताइएगा कमेंट में लिख के कि 20 प्रश्नों में से कितने आपके बहुविकल्पी प्रश्न आपने सही किया है। अब देखिए तीसरा नंबर का सवाल क्या है, जयशंकर प्रसाद का नाटक नहीं है। अब यहाँ पे पूछा है नाटक नहीं है, तो ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के बताइएगा। जैसे यहाँ पे दिया है ध्रुव स्वामिनी, अगला है चंद्रगुप्त, लहरों के राजहंस या स्कंद गुप्त। देखिए जयशंकर प्रसाद का जो नाटक है ध्रुव स्वामिनी है, चंद्रगुप्त है, स्कंदगुप्त है, जबकि लहरों के राजहंस जो है जयशंकर प्रसाद का नाटक नहीं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा, क्योंकि यहाँ पे नहीं पूछा है ना, इसलिए इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप चार नंबर का कि शेखर एक जीवनी उपन्यास के लेखक है ना, शेखर एक जीवनी। ये देखिए यहाँ पे एक प्रश्न ये भी ध्यान दीजिएगा कि शेखर जो एक जीवनी ये है क्या, ये एक उपन्यास है, ठीक है, आप जीवनी मत लगा दीजिएगा। शेखर एक जीवनी क्या है? उपन्यास है। अब आपके सामने इसका ऑप्शन है, तो इस ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो शेखर एक जीवनी जो उपन्यास किसके हैं? तो अज्ञेय के हैं, तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए पांचवा नंबर का जो सवाल है, अपनी खबर आत्मकथा है। तो अपनी खबर आत्मकथा कि, कि, किनके द्वारा लिखा गया है? तो आप सभी को पता है कि पांडे बेचन शर्मा उग्र की है। तो किसका है? तो पांडे बेचन शर्मा उग्र की है। इस प्रश्न का सही जवाब ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स आप वीडियो में बस एक बार लास्ट तक देख लीजिए, सभी प्रश्नों का जो कंसेप्ट है आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक है, छठवां नंबर का देखिए, भूषण किस युग की कवि है? ठीक है, यानी भूषण के बारे में बताना है कि भूषण जो है किस युग के कवि माने जाते हैं, जैसे आदिकाल के माने जाते हैं, रीतिकाल के, भक्ति काल के या आधुनिक काल के। ठीक है, तो भूषण जो है किस युग के कवि है? तो ये है आपके रीतिकाल के, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न सातवां नंबर देखिए, ललित ललाम रचना है, यानी ललित ललाम जो है किसके द्वारा लिखा गया है? मतिराम या पद्माकर, देव की या भूषण की। ठीक है, तो ललित ललाम जो है किसके द्वारा लिखा गया है? तो मतिराम के द्वारा लिखा गया है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही है। देखिए इसे कैसे याद रखेंगे कि ललित ललाम, इसके लास्ट में म आ रहा है, तो इसमें देखिए किस नाम में आपका लास्ट में म आ रहा है, तो यहाँ पे म लास्ट में इसी में आ रहा है, तो ललित ललाम म से आप याद में रखिए कि लास्ट में म आ रहा है, तो इसमें भी लास्ट में म है, तो इसका मतलब मतिराम हो जाएगा। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए कि यशोधरा रचना है। अब यशोधरा के बारे में बताना है कि यशोधरा किसकी रचना है। तो आप सभी को याद हो गया होगा, ये कई बार बता चुके हैं कि यशोधरा जो रचना है ये मैथिली शरण गुप्त जी का है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यशोधरा याद रखिएगा, मैथिली शरण गुप्त, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा आपका, ये आपका डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न नौ नंबर का देखिए कि आंगन के पार द्वार रचना है। आंगन के पार द्वार रचना है किसकी है, तो जयशंकर प्रसाद जी की है। इसके अलावा अज्ञेय जी, रामधारी सिंह दिनकर जी या नरेंद्र शर्मा जी। देखिए इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा कि आंगन के पार द्वार किसकी है, तो अज्ञेय जी की है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए इसमें ट्रिक क्या लगाएंगे, यहाँ पे आ दिया है ना, क्या लगाएंगे आ। तो यहाँ आ से आप इस चारों ऑप्शन में देखिए किसमें अ दिया है, तो अ यहीं पे दिया है, तो अ से अज्ञेय याद कर सकते थे। आंगन के पार द्वार कौन है, तो अज्ञेय जी के है। तो इसका ट्रिक भी बना के आप याद रख सकते हैं। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप दसवां नंबर का कि दीप शिखा काव्य संग्रह रचना है, तो किसकी रचना है, तो आप सभी को पता है कि दीप शिखा जो है किसके द्वारा लिखा गया है, तो दीप शिखा महादेवी वर्मा जी के द्वारा लिखा गया है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसमें भी आप ट्रिक लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। क्या लगाएंगे ट्रिक, तो देखिए यहाँ पे द है ना, तो द किस में आ रहा है, ये, ठीक है। तो द से ये याद रख लीजिएगा, सिर्फ अकेले द होना चाहिए। ऑप्शन में देखेंगे तो यहाँ पे भी द है, लेकिन इसमें सुभद्रा द और र दोनों आ जा रहा है, जिसका मतलब ये ऑप्शन नहीं होगा। तो द से आप यहाँ पर ट्रिक बना लीजिएगा कि दीपशिखा में द आ रहा है, तो इसका मतलब द से महादेवी वर्मा याद रखिएगा, ठीक है। ये ट्रिक थोड़ा सा अपनाते रहेंगे तो सब प्रश्न आपको याद हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए ग्यारह नंबर का, ये करुण रस का अस्थायी भाव आपको बताना है कि जो करुण रस है इसका अस्थायी भाव क्या है। तो आप सभी को पता है कि करुण रस का अस्थायी भाव क्या है, शोक होता है। इसके अलावा हास्य रस का अस्थायी भाव याद रखिएगा, हास्य रस का अस्थायी भाव हास होता है। आपसे दो ही रस के बारे में पूछता है पेपर में, करुण रस का अस्थायी भाव शोक, हास्य रस का अस्थायी भाव हास, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप बारह नंबर का कि चरण कमल बंदो हरिराई, उपर्युक्त पंक्ति में आपको अलंकार बताना है कि इसमें अलंकार कौन सा आपका है, ठीक है। तो चरण कमल बंदो हरिराई में जो आपका अलंकार है रूपक अलंकार है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। देखिए तेरह नंबर का देखिए, यह सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं होती है, ग्यारह और तेरह मात्राओं पर यति होती है। यह लक्षण किस छंद का है? तो देखिए जिस चरण में आपका चौबीस मात्राएं आती है और ठीक है, तो वो कौन सा छंद होता है, तो वो होता है आपका रोला। क्या होता है? रोला होता है। तो ये याद रखिए चौबीस मात्रा है तो इसका मतलब ये रोला होगा।
तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, इसे याद रखिएगा, ठीक है। और साथ में ये भी याद रखिएगा कि ये कैसा मात्रिक छंद, सममात्रिक छंद है, ठीक है। इसमें टोटल कितने चरण है रोला में, तो चार चरण होते हैं, ठीक है। इसके साथ याद रखिएगा कि इसमें ग्यारह और तेरह मात्राओं पर क्या आती है, यति आती है। तो जितने पॉइंट इसमें बताएं सभी को याद रखिएगा। रोला के बारे में सभी पॉइंट आपसे बोर्ड की एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर जो चौदह नंबर का सवाल है कि पर्यावरण शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। तो उपसर्ग मतलब होता है कि जो शब्द दिया रहता है उसके प्रारंभ में कौन सा शब्द अंश जुड़ा होता है वही उपसर्ग कहलाता है। जैसे पर्यावरण में देखेंगे तो यह हो जाएगा परिधन आवरण होता है। देखिए पर्यावरण का संधि विच्छेद करेंगे तो ये होता है परिधन आवरण होता है, आवरण। तो इसमें क्या जुड़ा है आपका, परि जुड़ा है ना। इसमें ऑप्शन देख लीजिए तो इसका ऑप्शन सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो पर्यावरण शब्द में उपसर्ग क्या है, परि है। अब देखिए अगला नंबर का जो प्रश्न है, महानता शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो देखिए प्रत्यय जो होता है शब्द के लास्ट में जुड़ा रहता है। तो यहाँ पे क्या दिया है, ता दिया है ना, यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रत्यय लास्ट में जुड़ता है, उपसर्ग शब्द के प्रारंभ में जुड़ता है। तो यहाँ पे ता जुड़ा है तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देखिए सोलह नंबर का, सुख दुख में समास होता है। ये तो आपको ट्रिक से बताएं कि जब भी इस प्रकार से आपसे समास पूछे तो जब भी आपको इस प्रकार से हलंत मिले बीच में तो इसको इसमें कौन सा समास होता है, तो इसमें हमेशा द्वंद्व समास होता है। इसको तो ट्रिक से बताया ना, इसमें कौन सा समास होगा, द्वंद्व समास। देखिए डी वाला ऑप्शन में दिया है द्वंद्व, इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा आप याद रखिएगा जैसे लाभ हानि, लाभ हानि, माता पिता, इसमें भी आपका क्या पूछता रहता है कि समास पूछता है, तो इसमें कौन सा समास हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए सत्रह नंबर का, निम्नलिखित में से अग्नि का पर्यायवाची नहीं है। तो अग्नि का पर्यायवाची देखिए अनल जो होता है अग्नि का पर्यायवाची होता है, पावक होता है, ज्वाला होता है, लेकिन अग्नि का पर्यायवाची अनिल नहीं होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला, क्योंकि यहाँ पे नहीं पूछा है तो बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए अट्ठारह नंबर का, अब अभ्युदय का सही संधि विच्छेद क्या होगा। ठीक है, यहाँ पे संधि विच्छेद पूछा है कि इसका संधि विच्छेद क्या होगा। तो अभ्युदय का होता है अभिधन उदय होता है, क्या होता है, अभिधन उदय। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अभ्युदय का याद रखिए अभिधन उदय। अगला प्रश्न देखिए उन्नीस नंबर का कि मधु शब्द का पंचमी विभक्ति एक वचन रूप बताना है कि मधु जो है उसका पंचमी विभक्ति में एक वचन के रूप में क्या होता है। ठीक है, तो ये होता है मधुना। ठीक है, तो क्या दिया है यहाँ पे, मधुना। तो देखिए ऑप्शन में देखेंगे तो मधुना तो दिया नहीं है, यहाँ मधुता दिया है, तो मधुता ना होगा मधुना होना चाहिए। ठीक है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए अगला प्रश्न आप देखिए 20 नंबर का, पटिस्थ धातु रूप का वचन और पुरुष बताना है कि इसमें कौन सा वचन है कौन सा पुरुष है, ठीक है। देखिए पटिस्था जो होता है इसमें आपका द्विवचन होता है और मध्यम पुरुष होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब देख लीजिए, द्विवचन और मध्यम पुरुष, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। इसके पहले आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि 20 प्रश्नों में से आपके कितने बहुविकल्पी प्रश्न सही हुए हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए आपका प्रारंभ होता है खंड ब। खंड ब में क्या होगा, वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा। टोटल अब खंड ब 50 नंबर का वर्णनात्मक प्रश्न रहता है और बहुत ज़्यादा सिंपल होता है फ्रेंड्स। आपको इसको लिखने का ट्रिक बता चुके हैं कि आप बिना पढ़े भी हिंदी में गद्यांश और पद्यांश लिखने का क्या ट्रिक है और बिना पढ़े भी आप हिंदी में आसानी से कैसे पास हो सकते हैं। अभी तक उसको नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट से जाके उसको उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए, ये आपके बोर्ड के एग्जाम में वो बहुत हेल्प करेगा, ठीक है। देखिए आपका पहला नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक गद्यांश पर आधारित सभी प्रश्नों का उत्तर देना। ये टोटल आपका छः नंबर का प्रश्न रहता है। यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे एक गद्यांश देता है। गद्यांश को हल करने से पहले इस गद्यांश को आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। जब गद्यांश को ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको आंसर उसका खुद समझ में आ जाएगा ना। देखिए जब आप पढ़ेंगे तो जब भी आपको गद्यांश या पद्यांश का आंसर देना होगा तो आप पहले ध्यान से एक बार उसे जरूर पढ़िएगा, उसी में उसके पाठ का नाम आपको पता चल जाता है कि किस पाठ से लिया गया है। चलिए आपको पढ़ के बताते हैं एक बार। अश्वारोही पास आया, ममता ने रुक रुक कर कहा। यहाँ शब्द मिल गया ममता, इसका मतलब इस पा ममता मिला ना, तो ये पाठ का नाम क्या हो गया आपका, ममता। ममता आपको बता रहे थे ना कि जब ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको खुद उसमें पाठ का नाम मिल जाएगा। और ममता किसके द्वारा लिखा गया है, तो ये लिखा गया है जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा, ठीक है, जयशंकर प्रसाद, ठीक। तो आप इसको पूरा पढ़ लीजिए। ने रुक रुक कर कहा, मैं नहीं जानती कि यह वह शहंशाह था या साधारण मुगल, पर एक दिन इसी झोपड़ी के नीचे वह रहा। मैंने सुना था कि वह मेरा घर बनवाने की आज्ञा दे चुका था। मैं आजीवन अपनी झोपड़ी के खोदे जाने की डर से भयभीत रही। भगवान ने सुन लिया। मैं आज इसे छोड़े जाती हूँ। अब तुम इसका मकान बनाओ या महल, मैं अपने चीर विश्राम गृह में जाती हूँ। इससे संबंधित आपका तीन प्रश्न पूछता है। पहले तो आपसे संदर्भ पूछता है, ये दो नंबर का रहता है। रेखांकित अंश की व्याख्या, देखिए रेखांकित अंश का मतलब होता है जिसके नीचे लाइन खींचा रहता है, मतलब अंडरलाइन इस तरह खींचा रहता है ना, उसे क्या कहते हैं, रेखांकित अंश कहते हैं। एक स्टूडेंट ने हमसे पूछा था कमेंट में कि रेखांकित अंश किसे कहते हैं, तो देखिए फ्रेंड्स, रेखांकित अंश का मतलब होता है जो वाक्य लिखा रहता है उसके नीचे इस तरह जो पाई रहता है ना, यही रेखांकित अंश होता है। जितना लिखा रहता है उसका व्याख्या करना रहता है। यह भी आपका दो नंबर का रहता है।
नीचे अगला प्रश्न पूछा है, ममता के आजीवन भयभीत रहने का क्या कारण था? ये भी दो नंबर का पूछा है। देखिए इसका आंसर कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहले तो आप देखिए कॉपी लिखने का तरीका क्या है कि सबसे पहले आप प्रश्नोत्तर संख्या आप डाल लीजिएगा, जो जो प्रश्न आप कर रहे हैं डाल लीजिएगा एक। फिर इसके बाद क्या है कि आप जो यहाँ पे जिस गद्यांश का आपको आंसर देना होगा उस गद्यांश को यहाँ से एक शब्द प्रारंभ के और लास्ट के एक दो पद शब्द लिख लिया जाता है। जैसे देखिए यहाँ पे लिख के बताएं कि जैसे अश्वारोही लिख लीजिए, डॉट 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 करके लिखिए, गृह में जाती हूँ लास्ट वाला एक दो शब्द लिख लीजिएगा, जिससे एग्जामिनर तुरंत जान जाए कि आप किस गद्यांश का आंसर दिए हैं। तो ये कॉपी लिखने का तरीका होता है। और जब भी कॉपी लिखिएगा तो एक लाइन छोड़, ऐसे एक लाइन जैसे छोड़ के लिखें, इसी तरह लिखिएगा। पहले नंबर का डालिएगा, संदर्भ लिखना रहेगा तो एक लाइन छोड़ लीजिएगा, संदर्भ हेडिंग बनाइएगा और लिखिएगा। देखिए संदर्भ सिर्फ एक संदर्भ आप याद रख लीजिए, यही संदर्भ चाहे संस्कृत का हो, चाहे पद्यांश हो, चाहे गद्यांश हो, चाहे हिंदी का गद्य हो, चाहे पद्य हो, यही लिखा जाता है। बस पाठ का नाम और लेखक का नाम आपको बस बदलना रहेगा, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पे क्या है कि प्रस्तुत गद्यांश लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्यखंड में संकलित ममता नामक पाठ से लिया गया है। इसके लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद जी हैं। इस तरह लिखेंगे। अब जो नीचे लिखा था रेखांकित अंश की व्याख्या, उसकी रेखांकित अंश की व्याख्या कैसे करेंगे? लिखेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या। प्रसाद जी कहते हैं कि ममता ने अश्वारोही सैनिकों को अपने, ठीक है, पास बुलाया और कहा कि किसी समय इस झोपड़ी में रात बिताने वाले व्यक्ति ने एक सैनिक को यहाँ घर बनवाने के लिए कहा था। मैं इस झोपड़ी को खोने के भय से पूरी जिंदगी डरती रही, क्योंकि इस झोपड़ी के साथ उसके जीवन की बहुत सी यादें जुड़ी थी। मैं जब तक जिंदा रही तब तक ईश्वर ने इसे बचाए रखने के लिए प्रार्थना सुन ली। अब मैं यह दुनिया छोड़कर जा रही हूँ। ठीक है, तो आपको इस प्रकार से व्याख्या करना रहेगा, मतलब जो पूरा दिया है इसका आपको अपने शब्दों में व्याख्या कर ले लीजिएगा। बस एक बार इस जो बताएं आपको, एक बार आप ध्यान से पढ़ लेते हैं तो आप इसका व्याख्या आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए आपके सामने अगला सवाल है, इसी में पहले नंबर का अथवा में दिया है। ऊपर का प्रश्न आ रहा है तो कीजिएगा, अन्यथा आपके नीचे जो प्रश्न अथवा में दिया इस प्रश्न को भी आपको हल करके बता देते हैं। इसमें भी क्या कीजिएगा, ध्यान से यहाँ से लेके पूरे इस पैराग्राफ को यहाँ तक पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के बाद इसमें भी क्या कहेगा कि आपको संदर्भ लिखना रहेगा, दो नंबर इस पर रहता है। रेखांकित अंश की व्याख्या कहेगा तो इस पर भी दो नंबर, और कलाकारों के हाथों से क्या क्या रिश्ते चले गए ये भी दो नंबर का आपका रहता है। अब देखिए इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे, बस अब ध्यान से देखिए।
देखिए फ्रेंड्स, इसका आंसर बताने से पहले आपको क्या करते हैं कि ऊपर का एक प्रश्न अभी रह गया है जिसका आंसर आपको नहीं बताया है। देखिए अगला प्रश्न है कि ममता के आजीवन भयभीत रहने का क्या कारण था, इसका आंसर आप देख लीजिए कैसे लिखेंगे। देखिए इसका आंसर लिखना रहेगा तो आप लिखिएगा कि ममता आजीवन अपनी झोपड़ी खुदवाने के डर से भयभीत रही। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जब वाक्य पढ़ेंगे तो इसी में आपका आंसर इसमें मिल जाएगा। जैसे ममता के आजीवन भयभीत रहने का क्या कारण था, तो जो ममता जी थी उसको भयभीत होने का मेन कारण क्या था कि वो झोपड़ी को अपने खुदवाने के डर से क्या भयभीत रही, यही ना। तो इसी में आपको इसका आंसर मिल जाता है, बस ध्यान से पैराग्राफ को पढ़ेंगे तो आपको आंसर आसानी से मिल जाएगा। अब देखिए अथवा वाला में जो है अब इसका आंसर कैसे देंगे। ठीक है, देखिए पूरा यहाँ से लेके पूरा लास्ट तक जब वाक्य को ध्यान से पढ़ेंगे, इसमें जब आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आप देखिए अब पाठ का नाम कैसे आप पता करेंगे, तो देखिए यहाँ पे लिखा है अजंता, क्या लिखा है, ये कौन से पाठ से लिया गया है, अजंता नामक पाठ से लिया गया है। ठीक है, अब आप सभी को पता है कि जब अजंता नामक पाठ से लिया गया है तो इसके लेखक कौन है, डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय जी हैं। अब देखिए इसको, अब इसका देखिए आपको क्या करना है, संदर्भ लिखना है। कैसे लिखेंगे, तरीका वही है आपका। देखिए पूरा आंसर आप देखिए एकदम लिख लेंगे। प्रश्नोत्तर संख्या वन अथवा लिखना है तो अथवा लिख लीजिएगा, प्रारंभ के एक दो शब्द, लास्ट के एक दो शब्द लिख लीजिएगा जैसे समझाए हैं। यहाँ पर लिखिएगा संदर्भ। संदर्भ लिखने के बाद आपको जैसे संदर्भ लिखने का तरीका बताएं उसी तरह लिखना है। कैसे लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित अजंता नामक पाठ से लिया गया है। ठीक है, जिसके लेखक कौन है, डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय जी हैं। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न आपसे कह रहा है सवाल में कि रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। रेखांकित अंश देखिए ऊपर लिखा गया है इस तरह, इसी को रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। तो देखिए कैसे करेंगे आप व्याख्या, यहाँ पे लिखेंगे पहले हेडिंग तो आप बना लीजिएगा इसी को, रेखांकित अंश की व्याख्या। इसके बाद लिखिएगा लेखक का कहना है कि अजंता की गुफाओं में, ठीक है, अजंता की गुफाओं में दीवारों पर बने चित्र इतने सुंदर है कि उन्हें देख देख कर लगता है कि दीवारों पर जीवन उतर आया है। ठीक है, अजंता के इन भित्ति चित्रों में आश्चर्यजनक कथा कहानियाँ सिमटी हुई है। चित्रों का एक दूसरे से ऐसा सामंजस्य है जैसे कि एक चित्र की कहानी दूसरे चित्र की कहानी से जुड़ी हुई है। इस तरह लिखेंगे। अब देखिए अगला प्रश्न आपसे तीसरा नंबर का क्या पूछ रहा है, कलाकारों के हाथों से क्या क्या रिश्ते चले गए हैं। ठीक है, जब इस पैराग्राफ को आप ध्यान से पढ़ेंगे तो इसी में इसका आंसर मिल जाएगा। देखिए आपको सीधे इसका आंसर बताते हैं यहाँ पे। ठीक है, देखिए कैसे लिखेंगे।
देखिए आंसर आपको लिखना रहेगा इस तरह, जैसे लिखें इसी तरह लिख लीजिएगा कि दीवारों पर बने चित्र राजा, कंगले, भिक्षु, नर, नारी, मनुष्य और पशु से संबंधित है। उनमें हैवान की हैवानियत को मनुष्य की मनुष्यता से कैसे जीता जा सकता है। तो इस प्रकार से आपको इसका आंसर देना रहेगा, ठीक है। देखिए दूसरा प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से किसी पद्यांश, यहाँ पे पद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देना, ये भी आपके छः नंबर का रहेगा। पहले इस पद्यांश को ध्यान से लेके यहाँ तक पढ़ लीजिएगा, पढ़ेंगे इसी में इस पाठ का नाम आपको पता चल जाएगा। जैसे अब देखिए, पूर पूर्व में निकसी रघु रघुबीर बघु धरी धीर दे मग में डक दे, मतलब इसको पढ़िएगा, पढ़ने के बाद देखिए यहाँ पे जब प्रश्न आएंगे तो पद्यांश का संदर्भ आपको लिखना है, इस पे दो नंबर। श्री राम के नेत्रों में आंसू क्यों आ गए, दो नंबर। रेखांकित अंश परकुटी करिहों कि हमें अलंकार बताना, ये भी दो नंबर। देखिए पाठ का नाम कैसे पता करेंगे, तो देखिए यहाँ क्या है, रघुवीर बघु, ये शब्दों को देखेंगे और यहाँ पे श्री राम के बारे में, तो श्री राम के बारे में किसने व्याख्या किया है, तो गोस्वामी तुलसीदास जी ने किया है। अब देखिए अब इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे, तो पहले प्रश्न का आंसर लिखना रहेगा, तो यहाँ पे देखिए कैसे लिखेंगे। यहाँ पे लिखेंगे प्रश्नोत्तर संख्या, जैसे बताएं इसको एक शब्द लास्ट का एक शब्द प्रारंभ का अपना लिख कर डॉट डॉट कर लीजिएगा। और यहाँ पे लिखिएगा संदर्भ। संदर्भ देखिए पद्यांश का थोड़ा ध्यान दीजिएगा, पद्यांश का कैसे लिखना है। तो देखिए प्रस्तुत पद्यांश, यहाँ पे पद्यांश लिखें, जब पद्यांश लिखना रहेगा तो यहाँ पे पद्यांश लिखिएगा कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी काव्यखंड, ठीक है, काव्यखंड में संकलित धनुष भंग वन पथ पर नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता कौन है, गोस्वामी तुलसीदास जी हैं। अब देखिए यहाँ पे पद्यांश का जब लिखेंगे तो यहाँ पे पद्यांश पे ध्यान देना है, यहाँ काव्य खंड पे ध्यान देना है, ठीक है। जब पद्यांश का संदर्भ लिखना रहेगा तो यहाँ पद्यांश पे ध्यान दीजिएगा, फिर इसके अलावा काव्य खंड यहाँ पे लिखना रहेगा। अब देखिए यहाँ पे है कि श्री राम, अब एक प्रश्न का आंसर हो गया ना। अब अगला है कि श्री राम के नेत्रों में आंसू क्यों बहने लगे। देखिए अब आंसू क्यों बहने लगे, तो आपको यहाँ पे देखिए लिखेंगे कि महल से निकलकर थोड़ी ही दूर चली थी कि उनके माथे पर पसीने की बूंद आ गई, ठीक है, तथा सुकोमल होठ सूख गए। तभी वे श्री राम से पूछती हैं कि अभी हमें कितनी दूर चलना है और हम अपनी झोपड़ी कहाँ बनाएंगे। सीता की इस दशा को देखकर श्री राम की आंखों में आंसू बहने लगे। तो इस प्रकार से जैसे लिखा, सिर्फ एक बार आप इसको देख के पढ़ लीजिए, आपको प्रश्न का आंसर आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। और बोर्ड के एग्जाम में यदि ये पैराग्राफ आया तो आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं।
अब तीसरा प्रश्न आपसे पूछ रहा है, देखिए तीसरा नंबर है कि पढ़ कुटी करिहों कि है में अलंकार कौन सा है। तो इसमें जो अलंकार है आपका अनुप्रास अलंकार है। तो यहाँ पे लिखेंगे आप तीसरा नंबर सीधे डायरेक्ट लिख दीजिएगा अनुप्रास अलंकार। इस प्रश्न का आंसर आप एक पेज पे या डेढ़ पेज पे ऐसे आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो जितना नंबर का रहता है पूरा का पूरा आपको नंबर इस पर मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अथवा वाला सवाल है कि अथवा में जो सवाल रहेगा इसका भी आंसर बता देते हैं। आपको एक चीज़ बता दें कि आपको पूरे पेपर का संपूर्ण हल करा दे रहे हैं कि इसी में से आपको पैराग्राफ देखने के लिए मिलेगा। देखिए जितने अथवा वाला सवाल रहते हैं तो दो प्रश्नों में से केवल एक ही प्रश्न करना रहता है। एक चीज़ ध्यान दीजिए, आप दोनों बोर्ड की एग्जाम मत कर दीजिएगा, सिर्फ एक, चाहे ऊपर वाला प्रश्न कीजिएगा चाहे नीचे, दोनों में से जिसका आंसर पता उसे ही करना रहता है। आपको दोनों इसलिए बता रहे हैं कि दोनों पैराग्राफ में से कोई भी पैराग्राफ आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिल सकता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपका है मेवाड़ केसरी देखा रहा, इसको भी क्या करेंगे यहाँ से लेके पूरा यहाँ लास्ट तक पढ़ लेंगे। पढ़ने के बाद इसमें आपको पाठ का नाम पता चल जाएगा, ठीक है। तो देखिए पाठ का नाम पता चल जाएगा तो आप कैसे पता करेंगे, बस ध्यान से देखिए, आप आसानी से पता कर सकते हैं। जब इसको पूरा पढ़ेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा पढ़ेंगे, तो देखिए यहाँ पे रण दिया है ना, रण, तो इसका मतलब रण से मतलब राणा प्रताप याद रखिएगा, राणा प्रताप। और राणा प्रताप का जिक्र, राणा प्रताप का जिक्र किस पाठ में किया गया था? ये किया गया था हल्दी घाटी के युद्ध में। किसमें? हल्दी घाटी के युद्ध में। इसका मतलब वो पाठ का नाम क्या है आपका? हल्दी घाटी पाठ का नाम है, जिसे किसने लिखा है? तो श्याम नारायण पांडे जी ने लिखा है। अब देखिए यहाँ पे आप इसका आंसर कैसे देंगे, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। इसमें भी आपसे तीन प्रश्न पूछा है, संदर्भ पूछा है दो नंबर का, मेवाड़ केसरी किसे कहा गया है तथा वह मानसिंह पर रक्त का प्यासा बनकर क्यों टूटा, दो नंबर का इस पे। रेखांकित अंश में प्रयुक्त अलंकार बताते हैं तो दो नंबर इस पे मिलने वाला है। तो चलिए इसका आंसर आप सभी को बताते हैं। पहले इस पैसेज को आप ध्यान से एक बार पढ़ लीजिए, ठीक है। तो देखिए चलिए इसका आंसर देखते हैं। देखिए जब आप अथवा वाला सवाल कीजिएगा तो यहाँ प्रश्नोत्तर संख्या लिखिएगा दो, और दो का अथवा तो बगल में अथवा लिख दीजिएगा। पैसेज का एक दो लाइन जैसे बोलें उसी तरह आप कर सकते हैं। अब यहाँ पे लिखिएगा संदर्भ। संदर्भ लिखने के बाद जो अभी संदर्भ बताएं उसी तरह आपको लिखना है कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित हल्दी घाटी नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता श्याम नारायण पांडे जी हैं। इस प्रकार से इसको आपको क्या करना है, लिखना है। अब इसके बाद अब यहाँ पे जो आपको है पूरा इसका व्याख्या करना है, तो देखिए कैसे व्याख्या करेंगे। दूसरा नंबर सेकंड पे डाल दीजिएगा। अब देखिए जो दूसरा प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि मेवाड़ केसरी किसे कहा गया है तथा वह मानसिक पर रक्त का प्यासा बनकर क्यों टूटा, तो इसका आंसर देखिए आप कैसे देंगे। यहाँ पे इसका आंसर लिखा है, देखिए आपको पढ़ के बताते हैं कि महाराणा प्रताप को मुगलों से अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए वीरतापूर्वक अकबर की सेना से युद्ध में विजयी हासिल करने के कारण मेवाड़ केसरी कहा गया। वह मानसिंह पर रक्त का प्यासा बनकर इसलिए टूट पड़ा क्योंकि मानसिंह हल्दी घाटी के युद्ध में विपक्षी सेना का नेतृत्व कर रहा था, इसलिए महाराणा प्रताप अपने स्वाभिमान के लिए मानसिंह और उसकी सेना पर रक्त का प्यासा बनकर टूट पड़ा। इस प्रकार से इसका आंसर देना पड़ेगा कि महाराणा प्रताप मानसिंह पर इस लिए रक्त का प्यासा बनकर टूट पड़े क्योंकि मानसिंह जो थे उसके अपोजिट डायरेक्शन मतलब आ, क्या थे, तो विपरीत दिशा में वो दूसरी सेना का नेतृत्व कर रहा था, विपक्षी सेना का नेतृत्व कर रहा था, इसीलिए उसके प्रति रक्त का प्यासा बनकर टूट पड़े। ठीक है, इस प्रकार से। और इसमें अलंकार जो है उत्प्रेक्षा अलंकार है, आप उत्प्रेक्षा अलंकार लिख दीजिएगा। ठीक है, देखिए उत्प्रेक्षा अलंकार जब इसको पूरे पैराग्राफ को यहाँ से लेके यहाँ तक जब पढ़ेंगे तो इसमें मनो आ रहा है शब्द ना, तो मनो से आप समझ लीजिएगा कि उत्प्रेक्षा अलंकार है। ठीक है, अब देखिए आपके सामने अगला नंबर जो तीसरा नंबर का है, दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ और हिंदी में अनुवाद करना है। आपको टोटल पाँच नंबर का प्रश्न रहेगा। तो अब देखिए संस्कृत के जितने भी गद्यांश होते हैं, पद्यांश होते हैं, उसको आप कैसे लिखेंगे और कैसे आंसर देखें देंगे, चलिए आप सभी को बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये आपके सामने संस्कृत है। अब संस्कृत का गद्यांश और पद्यांश को हल करने का तरीका आप सभी को ट्रिक के माध्यम से कैसे आप गद्यांश पद्यांश, चाहे संस्कृत का हो चाहे आपका हिंदी का हो, कैसे हल करेंगे आप सभी को बता चुके हैं कि आप बिना पढ़े भी इसको कैसे हल कर सकते हैं। यहाँ पे आप सभी को इसका सटीक आंसर बताने वाले हैं। आप यदि यदि अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप 21 फरवरी से पहले भी उस पेपर को देख, उस वीडियो को देख लेते हैं तो आप आसानी से सभी का आंसर ट्रिक के माध्यम से दे सकते हैं। आप वीडियो इस वीडियो के प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट से जाके देख लीजिएगा या इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे देंगे, वहाँ से भी जाके आप देख सकते हैं। तो आप 21 फरवरी से पहले उस वीडियो को आप ज़रूर देख लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। वो वीडियो आप सभी के लिए सबसे ज़्यादा उपयोगी साबित होने वाला है। अब देखिए इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे। जैसे यहाँ पे पैराग्राफ दिया है कि ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषायाश्च केंद्र स्थल अस्ति, ठीक है। अब इसका आंसर जैसे आपको देना रहेगा तो कैसे देंगे।
अब यहाँ पे बस ध्यान दीजिएगा आप। देखिए फ्रेंड्स, जब भी संस्कृत का लिखना रहेगा संदर्भ और आपको हिंदी में अनुवाद करना रहेगा तो इसका आप कैसे करेंगे। तो पहले नंबर यहाँ प्रश्नोत्तर संख्या तीन है, तो प्रश्नोत्तर संख्या तीन डाल दीजिएगा। इस प्रारंभ के एक दो शब्द, लास्ट के एक दो शब्द लिख के डॉट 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 का चिन्ह दे दीजिएगा। यहाँ पे संदर्भ देखिए संस्कृत का कैसे लिखा जाता है, बस ध्यान दीजिएगा कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक के, अब देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, संस्कृत खंड में संकलित वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिए कि आप कैसे पता करेंगे कि कि ये किस पाठ से लिया गया है। तो देखिए जहाँ पे आपको नगर वाला शब्द मिल जाए और केंद्र स्थल मिल जाए तो ये वाराणसी जो पाठ उसी में सबसे ज़्यादा इन शब्दों का प्रयोग किया गया, ठीक है। तो वाराणसी नामक पाठ से लिया गया, इस तरह आप पता कर सकते हैं। तो जैसे आपको पता है इस प्रकार से आप इसका संदर्भ लिख लीजिएगा। अब हिंदी में अनुवाद करना है तो देखिए इस जो पैराग्राफ दिया यहाँ से लेके यहाँ तक इसका हिंदी में अनुवाद कैसे होगा, तो देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। लिखेंगे कि यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। यहीं से संस्कृत साहित्य और संस्कृति का प्रकाश चारों ओर फैला है। मुगल युवराज दारा शिकोह ने यही आकर भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया था। वह उनके ज्ञान से इतना प्रभावित हुआ कि उसने उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में करवाया, ठीक है। इस प्रकार से इसका आपको हिंदी में अनुवाद करना था, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, आपको ट्रिक से सीखना है तो आप ज़रूर उस वीडियो को जाके देख लीजिए। आप ट्रिक से बहुत सटीक आंसर आप बोर्ड के एग्जाम में लिख के आएंगे, जैसे आपको ट्रिक बताएं, ठीक है। तो उसको जाके ज़रूर देखिए। अब देखिए अथवाला है, इसमें भी आपको क्या करना है कि ये पैसेज जो यहाँ पे जो गद्यांश दिया है संस्कृत में, इस गद्यांश का क्या करना है, आपको हिंदी में अनुवाद करना है और संदर्भ लिखना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे इस गद्यांश को पढ़िए यहाँ से यहाँ तक कि नागरी नागरिका बहुकालम यावत अचिंत्यन प्र प्रहेलिकाय, ठीक है, प्रहेलिकाय। और यहाँ पे देखिए प्रहलिकाएँ हैं। इसे जब आप पूरा पैराग्राफ पढ़ेंगे, देखिए प्रह प्रहलिकाय का मतलब होता है पहेली पूछना। जब पहेली पूछा जाता है तो वहाँ पे कौन सा आपका बुद्धि का बात हो रहा है। जब बुद्धि का बात हो रहा है तो इसका मतलब ये किस पार्ट से लिया गया है, प्रबुद्धो ग्रामीण से। किस पार्ट से लिया गया है, प्रबुद्धो ग्रामीण से। इसके अलावा आप ग्रामीण शब्द भी देख के आप पहचान कर सकते हैं कि किस पार्ट से लिया गया है, प्रबुद्धो ग्रामीण पाठ से लिया गया है, ठीक है। तो इसका देखिए आपको क्या करना है, संदर्भ लिखना है। तो आपको पाठ का नाम तो पता चल गया। जब पाठ का नाम पता चल जाएगा तो इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे, देखिए पहले नंबर था प्रश्नोत्तर संख्या तीन अथवा में डालिएगा और यहाँ पे लिखिएगा संदर्भ।
प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के प्रबुद्धो ग्रामीण नामक पाठ से लिया गया है। इस प्रकार से इसका संदर्भ जैसे आपको समझाएं इसी प्रकार से इसका संदर्भ लिखिएगा। और हिंदी में अनुवाद इसका देखिए कैसे करेंगे, तो देखिए हिंदी में अनुवाद यहाँ पे किए हैं, आप इसको एक बार बस देख लीजिए, आपको याद हो जाएगा। देखिए हिंदी में अनुवाद करेंगे तो कैसे करेंगे। नागरिक ने बहुत समय तक सोचा परंतु वह पहेली का उत्तर देने में असमर्थ रहा, असमर्थ न हुआ, इसलिए उस ग्रामीण से कहा, मैं इस पहेली का उत्तर नहीं जानता। यह सुनकर ग्रामीण ने कहा, यदि आप उत्तर नहीं जानते तो दीजिए दस रुपये। इसलिए मुरझाए हुए मुख वाले नागरिक ने शर्त के दस रुपये दे दिए। ठीक है, तो इस प्रकार से इसको क्या करना रहेगा, आपको हिंदी में अनुवाद करना रहेगा। ठीक है, तो इस प्रश्न का आंसर देखिए आपको ऐसे लिखना था, सभी प्रश्न को बता दिए। अब देखिए आपके सामने अगला प्रश्न चौथा नंबर का आता है और यहाँ पे क्या है, पद्यांश से सम-, संबंधित आपसे प्रश्न पूछा गया है। इसमें भी क्या करना है, आपको संदर्भ लिखना है और हिंदी में अनुवाद करते हैं। तो इस प्रकार से आपको टोटल पाँच नंबर आपको मिलता है। जैसे यहाँ पे दो प्रश्न दिए हैं, दोनों प्रश्नों का आंसर आपको बताते हैं। गद्यांश और पद्यांश को भी आपको ट्रिक से हल करने का तरीका आपको समझा दिए, उसी वीडियो में आपको मिल जाएगा। ठीक है, सभी ट्रिक आप जरूर 21 फरवरी से पहले उस वीडियो को एक बार ध्यान से देख लीजिएगा और देख के जरूर चले जाइएगा पेपर में। ठीक है, देखिए जैसे आपका पहला है सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामय सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुर्भाग भवेत्। ये जो पा किस पाठ से लिया गया है, ये जो है भारतीय संस्कृति नामक पाठ जो है आपका पद्यांश में उसी पाठ से लिया गया है। तो इसका देखिए संदर्भ आप कैसे लिखेंगे और हिंदी में अनुवाद कैसे करेंगे। तो देखिए यहाँ पे पहले नंबर प्रश्नोत्तर संख्या चार, तरीका वही है जो बताएं, इसको लिख लीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए संदर्भ कैसे लिखेंगे। तो प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है। इस प्रकार से जैसे बताएं आप लिख लीजिएगा संदर्भ। हिंदी अनुवाद करेंगे कि देखिए हिंदी अनुवाद में सर्वे भवन्तु सुखिनः मतलब सभी सुखी हो, सर्वे सन्तु निरामय सभी निरोग हो, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु सभी सब कल्याण को प्राप्त हो, माँ दुख माँ कश्चित दुख भाग भवेत कोई भी दुख को प्राप्त न हो। तो इसका देखिए बस उसी को अपने शब्दों में कैसे लिख देंगे, हिंदी में अनुवाद करेंगे, सब सुखी हो, सब रोग रहित हो, सब कल्याण को देखे, कोई भी दुखी ना हो, बस इतना लिख देंगे। टोटल इस पर पाँच नंबर एग्जामिनर आपको देगा, इसलिए कि पाँच नंबर का प्रश्न है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको हिंदी में अनुवाद करना रहता है और इस तरह संस्कृत आ, क्या लिखना है, संदर्भ लिखना है। संदर्भ लिखते हैं, हिंदी अनुवाद करते हैं, टोटल पाँच नंबर इस प्रश्न पे मिलेगा आपको। ठीक है, अब देखिए आपके सामने अथ वाला प्रश्न है, इसका भी आपको बता देते हैं। यदि पेपर में ये आ गया तो इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे। देखिए माता गुरुतरा भूमे खात पितोच्च तरस्तता मनः शीघ्रतम वतात चिंता बहुतरी तृणा माता गुरुता भूमि। तो माता या पिता का नाम इस तरह यदि गद्यांश में या पद्यांश में यदि इस प्रकार से माता का नाम, पिता का नाम और भूमि उमि आता है तो समझ लीजिएगा जीवन जीवन सूत्राणी सूत्राणी नामक पाठ से लिया गया है। ठीक है, जीवन सूत्राणी नामक पाठ से लिया गया है। ये चीज माता का नाम, पिता का नाम और गुरुता भूमि इस तरह करके शब्द आते हैं, इसका जीवन सूत्राणी नामक पाठ से लिया गया है। इसका भी संदर्भ आप कैसे लिखेंगे तो देखिए आप इसका आंसर कैसे देंगे। ठीक है, देखिए वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा है तो आप इससे मत घबराइए। आपका 22 फरवरी से पेपर है तो संपूर्ण पेपर का हल आप जरूर देखिए। ठीक है, प्रश्नोत्तर संख्या चार रहेगा आपका, माता डॉट डॉट करके त्रिणात, मतलब यही आपका पहला शब्द यहाँ से लिख लीजिए, लास्ट वाला शब्द लिख लीजिए और डॉट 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 करके लिख दीजिएगा। संदर्भ कैसे लिखेंगे, लिखना यही तरीका है जैसे अभी बताएं कि प्रस्तुत पद्यांश हमारे पाठ्यपुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के जीवन सूत्राणी नामक पाठ से लिया गया है। जैसे बताएं संदर्भ का तरीका बस यही है लिखने का। हिंदी अनुवाद, पृथ्वी से अधिक भारी माता है, आकाश से अधिक ऊंचा पिता है, वायु से अधिक शीघ्रगामी मन है, तृण से अधिक क्षीण करने वाली चिंता है। इस प्रकार से इसका आंसर लिखेंगे। तो एक बार बताने की वजह से आप इसको ध्यान से देख लीजिए, ठीक है, कि पृथ्वी से अधिक क्या है, पृथ्वी से अधिक भारी माता है, आकाश से अधिक ऊंचा क्या है, पिता है, वायु से अधिक शीघ्रता से चलने वाला आपका मन है, तृण से अधिक क्षीण करने वाली क्या है, चिंता को माना जाता है। ठीक है, इस प्रकार से आप इसका लिखेंगे। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो प्रश्न है, पांचवा नंबर का, कि अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर देना रहेगा। टोटल तीन नंबर का प्रश्न रहेगा। देखिए यहाँ पे आप सभी को मुक्तिदूत जितने भी गाजीपुर, आगरा, उन्नाव, ये सभी ज़िले में जो मुक्तिदूत पढ़ाया जाता है तो वो होता है मुक्तिदूत पढ़ाया जाता है, और जिस जिला में जो आपको खंड काव्य पढ़ाया जाता है उसका आंसर आपको देना रहता है। तो जितने भी गाजीपुर के छात्र हैं वो या उन्नाव के हो गए, ठीक है, या आगरा के हो गए, ठीक है, जितने भी छात्र हैं वो इस वीडियो को देखिए, आपको जो करना रहेगा मुक्तिदूत हल करना रहता है। तो आपका स्टार्टिंग में ही मुक्तिदूत दिया है। मुक्तिदूत खंड काव्य के नायक का चरित्र चित्रण आपको करना रहेगा, ठीक है। तो देखिए आपको ये प्रश्न का आंसर आ रहा है तो इसका कीजिएगा, अन्यथा मुक्तिदूत खंड काव्य के प्रथम सर्ग की कथा वस्तु संक्षेप में लिखना है। तो इन दो प्रश्न पूछा है, दो में से एक करना है। तो चलिए आप सभी को पहले प्रश्न का आंसर बताते हैं कि मुक्तिदूत खंड काव्य के नायक का चरित्र चित्र आप कैसे लिखेंगे। चलिए इसका आंसर देख लीजिए। इसी प्रकार से आप बोर्ड के एग्जाम में लिख लीजिएगा। यहाँ प्रश्नोत्तर संख्या जितने नंबर पर रहेगा प्रश्नोत्तर संख्या डाल दीजिएगा। यहाँ पे अपना मुक्तिदूत ऊपर लिख दीजिएगा और नायक का चरित्र चित्रण दे रहे हैं तो नायक का चरित्र चित्रण में महात्मा गांधी जी का देना होगा तो महात्मा गांधी जी का इस तरह लिख दीजिएगा। और देखिए यहाँ पे एक बार देख लीजिए, आपको ये कई बार बता चुके हैं तो यहाँ पे बस एक बार यहाँ पे आपको बता रहे हैं, इसको आप एक बार देख लीजिए, आपको याद हो जाएगा।
जैसे यहाँ पे कैसे लिखेंगे गए कि गांधी जी का अवतरण भारत की ही नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व की महान घटना है। अपने गरिमामय एवं अलैंगिक चरित्र बल से गांधी जी ने संपूर्ण विश्व की प्रभावित करके युग पुरुष कहलाए। ठीक है, इस खंडकाव्य के नायक गांधी जी हैं। प्रस्तुत खंडकाव्य के आधार पर गांधी जी के चरित्र में निम्नलिखित विशेषताएं पाई जाती है। तो महात्मा गांधी जी के बारे में आप सभी लोग जानते हैं कि वो क्या थे, दिव्य पुरुष थे, देशभक्त थे, हरिजनों के उद्धारक थे। ठीक है, इस प्रकार से आप उनकी विशेषताएं लिखेंगे। जैसे देखिए, दिव्य पुरुष, हरिजनों के उद्धारक, मातृभक्त, महान देशभक्त। ये हेडिंग आप याद कर लीजिए, बस इसी हेडिंग के बारे में आपको महात्मा गांधी जी के बारे में बताना रहेगा। देखिए पहला हेडिंग जो आप बनाए उसको बना लीजिएगा दिव्य पुरुष। अब दिव्य पुरुष के बारे में देखिए कैसे लिखेंगे कि महात्मा गांधी महान पुरुष पृथ्वी पर अवतार के रूप में प्रकट हुए, जो पृथ्वी के दुखों का हरण करने के लिए आते हैं। इस प्रकार गांधी साधारण पुरुष न होकर दिव्य पुरुष थे। ठीक है, इस प्रकार से लिख सकते हैं। अगला जो हेडिंग है उनकी विशेषताओं में लिखिएगा हरिजनों के वो उद्धारक। महात्मा गांधी जी ने जीवन प्रयत्न, ठीक है, यहाँ पे देखिए महात्मा गांधी जी ने जीवन प्रयत्न दलितों, पिछड़ों तथा हरिजनों को गले लगाया। गांधी के जीवन का मुख्य उद्देश्य भी हरिजनों का उद्धार करना था। ठीक है, फिर इसके बाद आप लिखिएगा मातृभक्त। ठीक है, मातृभक्त में कैसे लिखेंगे कि गांधी जी माँ के प्रति श्रद्धा और भक्ति की भावना रखते थे। गांधी जी ने उदारता, परोपकार, दया तथा सत्यता आदि के गुणों को माँ से ही सीख लिया। तो इस प्रकार से लिखेंगे। ठीक है, जितने बताए पॉइंट इसको इसी प्रकार से आप लिखिएगा। ठीक है, अब अगला जो आपका पॉइंट बच रहा है देखिए उसको कैसे लिखेंगे। देखिए इसको लिखेंगे यहाँ पे चौथे नंबर पे कि महान देशभक्त, देशवासियों की दुर्दशा देखकर गांधी जी का हृदय व्यथित हो जाता है और वे जीवन की अंतिम सांस तक देश की सेवा की। सचमुच महात्मा गांधी स्वयं का सुख वैभव त्याग कर सारा जीवन देश की सेवा में अर्पित कर देते हैं। इस प्रकार से आपको क्या करना रहेगा, इसका आंसर देना रहेगा। ठीक है, यह टोटल तीन नंबर का प्रश्न था। अब इसके अलावा जितने भी प्रश्न हैं, जिस जिले के जो छात्र हैं वो अपना आंसर देंगे। देखिए जिस जिले के छात्र हैं वो अपना आंसर, कर्म वीर भारती हुआ, तुमुल हुआ, तो अलग अलग जिले के छात्रों को स्कूल में अलग अलग पढ़ाया जाता है। जिस जिला में जो पढ़ाया जाता है वो अपना आंसर देंगे। ठीक है, और सभी प्रश्नों को छोड़ना रहता है। छठा नंबर का क देखिए, दिए गए लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख करना है। टोटल पाँच नंबर का रहता है। ठीक है, देखिए कि देखिए यहाँ पे आप सभी को जैसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हुए, डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय, जयशंकर प्रसाद, इस प्रकार से आपको बोर्ड के एग्जाम में तीन लेखकों को नाम मिलेगा। इन तीन लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय लिखना रहेगा। चलिए आप सभी को आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जीवन परिचय कैसे लिखना है आप सभी को बताते हैं, ठीक है। देखिए आप आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जब जीवन परिचय लिखना रहेगा तो पहले आप उनका संक्षिप्त परिचय जरूर लिखिएगा कि उनका नाम क्या है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। जन्म कब हुआ था तो अठारह सौ चौरासी ईस्वी में। जन्म स्थान बस्ती जिला अगोना गांव उत्तर प्रदेश में हुआ था। पिता का नाम क्या है, चंद्रबली शुक्ल। मृत्यु कब, उन्नीस सौ इकतालीस में। इतना संक्षिप्त परिचय लिखने के बाद आप जीवन परिचय यहाँ पे लिख दीजिएगा उनका कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बस्ती जिले के अगोना गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था। इंटरमीडिएट में आते ही उनकी पढ़ाई छूट गई। ये सरकारी नौकरी करने लगे, लेकिन कुछ समय के बाद मिर्जापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला, ठीक है, अध्यापक हो गए। बाद में स्वयं हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृति, ठीक है, संस्कृत, उर्दू, फारसी आदि का ज्ञान प्राप्त किए। काशी नगरी प्रचारणी सभा से जुड़कर शब्द सागर के सहायक संपादन का कार्यभार संभाला, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए शुक्ल जी निबंध, आलोचना, कविता आदि के क्षेत्र में सर्वोपरि स्थान है इनका। श्वास का दौरा पड़ने के कारण उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। इतना लिखने के बाद आपको रचना उनकी लिखना जरूरी है। देखिए रचना में जैसे रचनाएं हैं, इनकी रचनाएं निम्नलिखित है, जैसे चिंतामणि, जैसे निबंध के अंतर्गत चिंतामणि हुआ, विचार वीथी हुआ, आलोचना में रस मीमांसा, त्रिवेणी, सूरदास, संपादक में तुलसी ग्रंथावली, जायसी ग्रंथावली, आनंद कादम्बनी आदि आदि। तो देखिए इसमें क्या है कि आपको रचना जो लिखना है तीन चार पांच रचनाएं आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। इस प्रकार से आप जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय लिखिएगा। अब देखिए आपके सामने अगला प्रश्न पूछता है कि दिए गए कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय देना है, उनके प्रमुख रचना का उल्लेख करना है। टोटल पाँच नंबर, जीवन परिचय पे तीन नंबर और इस दिन उनकी रचना लिखते हैं तो उस पर दो नंबर मिलता है। देखिए यहाँ पे आपको चार नाम दिया है, चार नाम में से एक नाम मतलब एक कवि का ही आपको क्या करना है, जीवन परिचय लिखना है। जैसे गोस्वामी तुलसीदास, रसखान हुए, सुमित्रानंद पंत हुए, मैथिली शरण गुप्त। अब देखिए इसमें क्या करना है कि आपको गोस्वामी तुलसीदास जी का जीवन परिचय आप सभी को बताते हैं, ठीक है। तो देखिए इनका जीवन परिचय लिखना रहेगा तो कैसे लिखेंगे, तब यहाँ पे पहले नंबर जीवन परिचय और जिसका लिखना रहेगा उसका नाम लिख लीजिएगा तुलसीदास। पहले पेज पर आप क्या कीजिएगा कि संक्षिप्त परिचय उनका लिखिएगा, ठीक है। जैसे गोस्वामी तुलसीदास जी हैं, इनका संक्षिप्त परिचय में लिख दीजिएगा जन्म कब हुआ था तो पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में, मृत्यु कब हुआ था तो सन सोलह सौ तेईस ईस्वी में हुआ था। जन्म स्थान कहाँ पे है तो राजापुर चित्रकूट उत्तर प्रदेश में।
माता का नाम क्या था? तो हुलसी। पिता का नाम क्या था? आत्माराम दुबे। और उनके गुरु का नाम नरहरि दास। और पत्नी का नाम क्या था? रत्नावली। फिर उनकी प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी थी? रामचरितमानस, कवितावली, गीतावली, दोहावली आदि। ठीक है, इस प्रकार से उनका संक्षिप्त परिचय यदि लिख देते हैं तो इसी पे आपको एग्जामिनर पूरा नंबर दे देता है। ठीक है, फिर इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे इनका जीवन परिचय इस प्रकार से लिखेंगे। ठीक है, हेडिंग बनाएंगे जीवन परिचय। जीवन परिचय देखिए कैसे लिखेंगे कि तुलसीदास का जन्म चित्रकूट जिले के राजापुर नामक गांव में सन 1532 ईस्वी में हुआ था। इनके पिता का नाम आत्माराम दुबे और माता का नाम हुलसी था। मूल नक्षत्र में जन्म होने के कारण इनके माता पिता ने इन्हें त्याग दिया था। नरहरि दास ने इनका पालन पोषण किया था। काशी के शेष सनातन नामक विद्वान ने इन्हें वेदों, पुराणों आदि ग्रंथों का ज्ञान कराया था। इनका विवाह रत्नावली से हुआ था। इनका जीवन काशी, अयोध्या और चित्रकूट में, ठीक है, अधिक व्यतीत हुआ। इनकी मृत्यु काशी के अस्सी घाट पर सन 1623 ईस्वी में हुआ था। फिर इसके बाद जो रचनाएं हैं, देखिए जीवन परिचय लिखते हैं, इस पर 3 नंबर मिल जाएगा, 2 नंबर इस पे मिलेगा आपको। रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली, गीतावली और दोहावली, इस पे आपको नंबर मिल जाता है। ठीक है, इस प्रकार से इनका जीवन परिचय आपको लिखना था। अब देखिए आपके सामने 7वां नंबर का प्रश्न है और इसमें क्या है आपका कि अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक जो इस प्रश्न पत्र में ना आया उसको लिखना रहता है, ये 2 नंबर का रहता है। ठीक है, तो देखिए आप इसका आंसर कैसे लिखेंगे, तो श्लोक लिखना है आपको। तो यहाँ पे आप सभी को 2 श्लोक बताएं, तो इन दोनों में से याद कर लीजिएगा। देखिए आपके प्रश्न पत्र में श्लोक दिया है, ये भी याद कर लीजिएगा और साथ में एक और याद कर लीजिएगा। दो दो लाइन का याद करना रहता है, इस पर 2 नंबर आपको मिलता है। पहला श्लोक क्या है कि मरणम मंगलम यत्र विभूतिश्च विभूषणम कौपिनम यत्र कौशयम सा काशी केन मियते। ठीक है, इसे याद रखिए। या इसके अलावा सबसे ज़्यादा सिंपल तो ये है कि सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु माँ कश्चित् दुख भाग भवेत्। तो यहाँ पे आप सभी को 2 बता दिए हैं, इसमें से एक ही आपको लिखना रहता है जो आपको उस समय याद रहेगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए अब 8वां नंबर का सवाल क्या है, ये 4 नंबर का प्रश्न रहेगा। निम्नलिखित में से किन्हीं 2 प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में देना है। तो यहाँ पे 4 प्रश्न आपसे पूछा गया, इन चारों में से 2 प्रश्न का ही आंसर आपको देना है, जिसका आंसर आपको आ रहा है उसी का आंसर आप दीजिएगा। चलिए आप सभी को चारों का चारों प्रश्नों का आंसर आपको बता देते हैं। वीर केन पूज्यते, यानी वीर किसकी पूजा करते हैं। वीर केन पूज्यते मतलब होता है वीर जो होते हैं किसकी पूजा करते हैं। तो देखिए आ आंसर कैसे लिखेंगे, वीर वीरेण पूज्यते, यानी कि वीर जो होते हैं वीर वीर वीरेण को पूजते हैं, तो वीर वीरेण पूज्यते।
अगला प्रश्न है कि पदेन बिना की दूरम याति, इसका आंसर देखिए क्या होगा, तो इसका आंसर होगा पत्रम पदेन वीणा दूरम याति। ठीक है, फिर इसके बाद है चंद्रशेखर का आसीत। ठीक है, अब इसका आंसर देखिए कैसे लिखेंगे, तो इसका आंसर आप लिखेंगे चंद्रशेखर एक प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्त च आसीत। ठीक है, अब अगला प्रश्न आपका देखिए क्या है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। अगला, अस्माकं संस्कृति किस किश्चि वर्तते, तो देखिए इसका आंसर लिखेंगे अस्माकं संस्कृति सदा गतिशीला वर्तते। ये चारों प्रश्नों में से सिर्फ दो ही का आंसर देना रहता है, आपको चारों प्रश्नों का आंसर बता दिए। देखिए अगला प्रश्न और लास्ट प्रश्न जो आपका है देता है कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध आपको लिखना रहता है। ठीक है, देखिए आपको यहाँ पे चार दिया है, चार में से किसी एक पर ही निबंध लिखना है, जिस पे आपको आ रहा हो उस पे लिख सकते हैं। चलिए आप सभी को आतंकवाद की समस्या और समाधान जो है इस पे आपको निबंध कैसे लिखना है आप सभी को बताने वाले हैं। ठीक है, देखिए आप निबंध कैसे आतंकवाद पे लिखेंगे, तो देखिए यहाँ पे लिखेंगे निबंध और जो हेडिंग बनाएगा आतंकवाद आतंकवाद का कारण निवारण, मतलब जो यहाँ पे रहेगा वही हेडिंग बना लीजिएगा, और जो बता रहे हैं बस इसे ही लिख दीजिएगा। आतंकवाद की समस्या और समाधान है, यहाँ पे आप हेडिंग बना लीजिएगा आतंकवाद की समस्या, ठीक है, और समाधान, इस तरह आप हेडिंग बना लीजिएगा। पहले देखिए जब भी निबंध लिखा जाता है तो पहले संकेत बिंदु लिखिएगा। संकेत बिंदु में जैसे आतंकवाद क्या है, आतंकवाद का प्रभाव क्या पड़ता है, आतंकवाद का निवारण क्या है, क्या आतंकवाद का समाधान संभव है, आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाया जाता है, निष्कर्ष, मतलब जितने भी आप पॉइंट को आपको लिखना है उस पॉइंट को स्टार्टिंग में संकेत बिंदु के तौर पे लिख दिया जाता है। अब देखिए यहाँ पे पहला हेडिंग बनाएंगे आतंकवाद क्या है। यहाँ पे लिखेंगे आतंकवाद एक ऐसी समस्या है जिसमें संगठित या असंगठित सदस्य हिंसा करते हैं ताकि वे अपने राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक या आत्मघात उद्देश्यों को पूरा कर सकें। ठीक है, अब देखिए फिर अगला हेडिंग जो आप बना है उसको कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे देखिए जो लिखना है आपको अगला हेडिंग आतंकवाद का कारण। ठीक है, कि आतंकवाद का कारण क्या है। यदि आतंकवाद पे किसी प्रकार का निबंध लिखना है तो आप जो बताएं बस यही लिख दीजिएगा। जैसे देखिए आतंकवाद का कारण क्या है, आतंकवाद के कारण विभिन्न हो सकते हैं, जैसे कि राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक असमानता, धार्मिक और जातिगत विवाद और भ्रष्टाचार यह आतंकवाद के कारण होते हैं। आतंकवाद के प्रभाव क्या होते हैं, तो आतंकवाद के प्रभाव शामिल सुरक्षा समस्या, आर्थिक हानि, समाज में दुर्भावना शामिल हो सकता है। इसके अलावा आतंकवाद का आप निवारण कैसे कर सकते हैं, तो आतंकवाद के निवारण के उपाय में शिक्षा, समाज और आर्थिक सुधार, सुरक्षा सुदृढ़ करना चाहिए। और फिर अगला हेडिंग जो आपका जो लिखे रहेंगे, देखिए अगला हेडिंग क्या है, क्या आतंकवाद का समाधान संभव है? यहाँ लिखिएगा हाँ, आतंकवाद का समाधान संभव है, लेकिन यह कठिन प्रक्रिया है जो सामाजिक, राजनैतिक, आर्थिक सुधार, ठीक है, आर्थिक सुधार की आवश्यकता है, ठीक है, आवश्यकता है। अगला है कि आतंकवाद विरोधी दिवस 21 मई को आतंकवाद दिवस मनाया जाता है। फिर इसके बाद इसका निष्कर्ष क्या निकलेगा, तो आतंकवाद एक भयानक समस्या है जिसे समाज और सरकार को मिलकर समाधान करना होगा। शिक्षा, सामाजिक सुधार, सुरक्षा और सहयोग से हम इस महामारी से निपट सकते हैं। तो इतने पॉइंट को आपको लिखना पड़ेगा। फ्रेंड्स, आप जब भी आप निबंध लिखने का लिखिएगा तो उसमें जितना अधिक से अधिक आप हेडिंग बना सकते हैं उतना अधिक से अधिक आप हेडिंग बनाने का प्रयास कीजिएगा। जितना अधिक से अधिक हेडिंग रहेगा उतने अच्छे आपको नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये संपूर्ण पेपर का आप सभी को हल बताएं फ्रेंड्स, ठीक है। आप संपूर्ण जो पेपर इसका हल जरूर आप एक दो बार देख लीजिए, ठीक है। मैक्सिमम क्वेश्चन आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा वीडियो लंबा हुआ है, लेकिन आपको सभी सवाल बताए हैं, इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। इसी प्रकार से प्रत्येक पेपर का संपूर्ण हल आप सभी को बता रहे हैं, संपूर्ण पेपर का हल जरूर आप देखा कीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।